मैं चाहती हूँ ऐसे आदमी को सभी के सामने, पूरी बिरादरी के सामने, महाजन बिरादरी के सामने, पूरी बिरादरी के मेन चौक में गांधी नगर, इसको ऐसे ही जलाओ जैसे इसने हमारी बेटी को जलाया।
में इक्को चीज बोलनी आं कि जि'यां मेरी बेटी कीता ऐ, इ'यां ओह्दा एह्दे कोला डबल होए, उसी डबल सजा मिले ते फिर मिगी शांति होनी ऐ ते मेरी कुड़ी बी शांति होनी ऐ बस।
जैसे 5 लीटर पेट्रोल इस पे फेंका, इस पे भी 5 लीटर फेंको, इसके और इसकी माँ पे फेंको, दोनों को फेंक के, हाँ, सभी सामने जूतियां मार के इसको आग लगाओ। मैं तो यही चाहती हूँ और कुछ नहीं चाहती। जिसने माँ बाप की बेटी, भाइयों की बहन, पूरे परिवार की, चाचे ताए की लाडली, सभी हंसने वाली लड़की, सभी का प्यार पाने वाली लड़की, उसको जला दिया। और क्या सुख डालेंगे? वो कोई सुख नहीं डालेंगे, वो मर जाएंगे ऐसे ही, जिसने किसी की बेटी को जला के रखा है। हम चाहते हैं इसे इंसाफ, उसको भी ऊपर जाके इंसाफ मिले। जैसे इसको जलाया, उसको भी जला के फिर उसको शांति मिलेगी, ऐसे उसको कोई शांति नहीं मिलेगी।
एक बात मैं और अपने जितने भी लोग देख रहे हैं, ख़ास करके जितने भी परिवार देख रहे हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा, कोई भी बच्ची शादी के बाद अगर आपको सुनाती है कि उसे परिवार में तंग किया जा रहा है, इस तरह से मारा जा रहा है, तो प्लीज़ उसे लाइटली मत लीजिए और ये मत सोचिए कि कल ठीक हो जाएगा, परसों ठीक हो जाएगा। कई बार इतनी देर हो जाती है कि देख लीजिए आज इनकी बच्ची के साथ क्या हुआ, और ऐसी कितने सारे ऐसे केसेस हुए हैं। इसलिए अगर कोई भी आपको बताए, जल्द से जल्द विमेन पुलिस या पुलिस का सहारा लें। ऐसे लोगों को उसी समय थाने के अंदर करवा के इसको होश ठिकाने लानी चाहिए, ताकि कोई भी बच्ची इस तरह से ना जले और ना ही इस तरह से कोई शिकार हो।
में होर कुछ निं चांह्दी। कन्नै सस्स, सस्स ने इन्ना करने बावजूद ओह्दे कोला चद्दर मंगियै, कुसै उं'दे म्हल्ले दे गै सना दे न कि चद्दर मंगियै उसी लपेटने बास्तै अग्ग लग्गी दी ऐ ते उ'न्नै चद्दर बी नेईं, एह् नमीं चद्दर ऐ। कोई बी मां ऐसी होंदी ऐ कि सस्स ऐसी होंदी ऐ कि मतलब ओह् चद्दर निं देई सकदी। इंसान कोला चद्दर ज़्यादा कीमती ऐ।
सोनाली जी,
सर, मैं भाभी उनकी। जी सर।
जो ये सब कुछ हुआ है, क्या इंसाफ चाहते हैं?
सर, उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए जिन्होंने ऐसे किया है। अगर आज एक लड़की चुप रहेगी, उसको इंसाफ नहीं मिलेगा, तो उसके पीछे 100 लड़कियों के साथ ऐसा ही होने वाला है। सर, वो बोलते थे कि वो हमें बड़ा तंग करते हैं, लेकिन हमने उनको एक दो बार बोला कि दीदी, हम चलते हैं, हम पूछते हैं। वो यही बोलते थे कि भाभी, कोई बात नहीं, घर की बात है, घर में ही रहे तो बेटर है, रिश्तेदारों को इन्वॉल्व नहीं करना है हम, क्योंकि अब हमारे डैडी जी नहीं थे, हम चाचा जी से बात करते थे। चाचा जी भी दो तीन बार रेडी हुए कि हम उनसे बात करते हैं, लेकिन दीदी यही बोलते थे कि कोई बात नहीं, बोलते ही है ना, एक कान से सुनूंगी दूसरी कान से निकाल दूंगी, टाइम के साथ सब ठीक हो जाएगा। जब भी हम उनके घर जाते थे तो वो बस हमें इग्नोर करते थे और वो बाहर निकल जाते थे। और जब हम चले जाते थे तो दीदी को यही ताना मारा जाता था, तेरी माँ क्या करने लेने आती है इधर, तेरी भाभियाँ क्या लेने आती है, ये बच्चे क्या लेने आते हैं इधर, अगर मैं उनको बुलाता नहीं हूँ तो वो इधर क्या लेने आ रहे हैं। जब भी कोई त्यौहार वगैरह होता था, अब जैसे हमारे डोगरों में त्यौहार देते हैं तो हम उनको त्यौहार भी उनकी शॉप पे ही देते थे। हम यही सोचते थे कि किसी तरीके से हमारी लड़की खुश रहे, हम उनके घर भी हमने जाना बंद कर दिया था।
पेट्रोल की कैनी पाँच लीटर वाली माचिस साथ पड़ी थी।
अच्छा, पाँच लीटर की पेट्रोल।
जी जी, कैनी पाँच लीटर वाली कैनी। उस वक्त पुलिस भी आई थी, गांधीनगर का वो स्टाफ फ्लाइंग स्क्वाड तो वो फायर ब्रिगेड वाले भी आए थे। मैं खुद गया ऊपर, ऊपर जाके देखा, ये बात हुई। मेरे जाने से पहले ही उसको ले गए थे हॉस्पिटल में।
हम्म,
ते वहाँ से मोहल्ले से ही मैंने सुना कि जब ये इसको उठा के ले आ रहे थे नीचे सीढ़ियों से, चादर उठाई अतुल वो, अ, केबल वाला, उसने चादर उठाई, खींची उसे, सास ने चादर ही वापस ले ली, ये नई चादर नहीं देनी मैंने,
हम्म। अच्छा, वो जल रही थी तो नहीं चादर नहीं।
वो नई चादर नहीं मैंने देनी। मतलब मोहल्ले वालों से ही मैं पूछ रहा हूँ।
मतलब ये जो सास है, इनका कुछ प्री प्लान कुछ था इनका। जैसे उसने बाथरूम में आग लगाई, उसने उधर जाके पोचे पाचे लगा के सारे के सारे निशान साफ किए। इनको कड़ी से कड़ी सजा मिलती है। हमें प्रशासन से यही है कि जैसा हमारी लड़की के साथ हुआ, इसको टिट फॉर टैट वैसे ही होना चाहिए।
वाइड एंगल खुला है। प्रणाम सभी को, राम राम। एक मेरे से बड़ी गलती हो गई एक दिन, आप लोगों को याद होगा, एक वीडियो बनाया था मैंने। एक दुकानदार को एक पर्स मिलता है, हमने उनकी दुकान पे जाके वीडियो बनाया और मैंने उसको बड़ा ईमानदार कहा। मैं आज उस बात पे बड़ा अपने आप को कोस रहा हूँ कि उस आदमी को मैंने जिसको ईमानदार कहा, वो शख्स आखिरकार दरिंदे से कम मैं शब्द का इस्तेमाल नहीं करूँगा। जिस परिवार में मैं बैठा हूँ, इस परिवार की एक बेटी को घर में जला दिया गया। पुलिस ने मामला दर्ज किया है और परिवार का ये कहना है कि जलाने वाला कोई और नहीं, इन्हीं की बेटी का जो है हस्बैंड है। 9 साल हुए थे शादी हुए, सोनाली गुप्ता उनका नाम। कारण ये सिर्फ कि बच्चा नहीं उनको हो रहा था पिछले 9 साल से। उनका आईवीएफ ट्रीटमेंट भी हुआ था, उससे भी शायद नहीं हो पाया। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि किसी को आप जला ही दो।
सत्रह तारीख को ये पूरा इंसिडेंट हुआ था और आज सोनाली जी की सुबह डेथ हो गई। ये पूरा परिवार जो है, उनके दो भाई हैं, उनकी माता जी इस समय इंसाफ मांग रहे हैं और मैं आशा करता हूँ कि डीजीपी दिलबाग सिंह जी इस परिवार को ज़रूर इंसाफ दिलवाएंगे और ऐसे दरिंदों को भी यही हशर होना चाहिए जिन्होंने, जो उसने इस बेटी के साथ किया। बत्तीस साल उम्र सिर्फ, और मैं उस दिन उनसे मिला भी था, वो बता रही थी कि मेरा मोबाइल कोई उठा के ले गया, हम तो ईमानदार हैं, हमारा मोबाइल उठा के ले गया, लेकिन मुझे नहीं पता कि वो लेडी कितनी परेशानियों से जूझ रही थी। और आज देखो आप, इस बात को मुझे लगता है कि सिर्फ एक महीना हुआ होगा। Nanak Nagar का ये पूरे वारदात है और बड़ी शर्म की बात है ऐसे परिवारों के ऊपर जो एक बेटी को ये तो चाहते हैं कि वो दूसरे घर जाए तो बेटी वाला उसके साथ बर्ताव हो, लेकिन एक बहू के साथ इस तरह का बर्ताव किया। आंटी जी, केह् पूरी गल्ल होई तुस दसगे और कदों दी एह् सारी प्रॉब्लम शुरू होई दी ही, थुआढ़ी बेटी नूं कदों दा तंग कीता जा दा हा ते तुस केह् इंसाफ मंगदे हो?
में इक्को चीज़ बोलनी आं कि जि'यां मेरी बेटी कीता ऐ, इ'यां ओह्दे एह्दे कोला डबल होए उसी, डबल सज़ा मिले ते फिर मिगी शांति होनी ऐ ते मेरी कुड़ी गी बी शांति होनी ऐ। बस में होर कुछ निं चांह्दी। कन्नै सस्स, सस्स ने इन्ना करने बावजूद ओह्दे कोला चद्दर मंगियै कुसै उं'दे म्हल्ले दे गै सना दे न कि चद्दर मंगियै उसी लपेटने बास्तै अग्ग लग्गी दी ऐ ते उ'न्नै चद्दर बी नेईं, एह् नमीं चद्दर ऐ। कोई बी मां ऐसी होंदी ऐ कि सस्स ऐसी होंदी ऐ कि मतलब ओह् चद्दर निं देई सकदी। इंसान कोला चद्दर जैदा कीमती ऐ।
चले ओह् जले करदे ते चद्दर बी नहीं दित्ती।
चद्दर उप्पर लपेटने बास्तै बी निं दित्ती ऐ, चद्दर खिच्ची लेई हत्थै दा पाई दा, एह् नमीं चद्दर ऐ। दस्सो किन्नी काफर होग। अस जंदे, में कुड़ी कन्नै मिलदी ही, लेकिन पंज मिंट खड़ोना ते बस जेह्ड़ा कोई लफाफा लेआंदा ओह् देना, कुड़ी कन्नै मिलियै में आई जाना। भ्राऽ नेईं जंदे हे कि गालां कढदा ही ओह्, गालां मिगी बी कढदा हा कि तेरी मां केह् लैन आई ऐ, केह् करन आई ऐ। लेकिन में बड़ा सबर कीता हा, फिर बी कुड़ी गी इ'यै समझाना भाई ठीक ऐ। ते कुड़ी ने मिगी समझाना, मम्मी तूं टैंशन निं लै। लेकिन ओह्दे बावजूद बी इ'नें एह् कीता। इ'यै दरिंदे गी सज़ा मौत होनी चाहिदी, बस होर कुछ निं।
आंटी जी, क्यों परेशान करदे हे थुआढ़ी बेटी नूं? कदें उ'नें थुआढ़े कन्नै डिस्कस कीता, कदें गल्लबात कीती?
डिस्कस इ'यो ऐ कि मतलब बच्चा निं ऐ हा, बच्चा निं ऐ हा। ओह् जेह्ड़ा उ'न्नै आई वी एफ कराए दा हा, ओह्दा पैसा वसूल एह् हा कि मतलब साड्ढे छे, छे बजे नुहाड़े कोला दुकान खलानी ऐ, बारां साड्ढे बारां बजे तक उ'न्नै दुकान खोह्लनी ऐ। ओह्दे बाद उ'न्नै रोटी बनानी, कपड़े धोने, ढाई बजे तक उ'न्नै सौना ऐ। ओह्दे एह्दे शा बद्ध केह् उसी ओह् करना ऐ, दस्सो तुस।
ऐसे इस मतलब अज्ज बी इस जमाने च हैन ऐसे दरिंदे, में निं सोचेआ हा कदें। लेकिन में अपने में हून अपने आप गी गलत करनी आं कि में जानी कुड़ी ब्याही दित्ती ही। एम एड कुड़ी ने कीती, बी लीव कुड़ी ने कीती दी ऐ, अनपढ़ निं ऐ ही। लेकिन पैह्लें नौकरी करदी, ओह् बी छड़काई ओड़ी ही ओह्दी। टीचर लग्गी दी ही स्कूल च, ओह् बी छड़काई ओड़ी। ओह् आखदी भाई चलो दकान च बैठी जन्नी कोई। दो दकानां दी राक्खी करदी ही। कमाइयै दित्ता उ'न्नै, मतलब जिन्ने हारे उ'न्नै ओह्दे पर लाए उ'न्नै दूने कमाइयै दित्ते उ'न्नै। हून एह्दे बद्ध में किश निं आखी सकदी। इसी जिन्नी सख्त कोला सख्त सज़ा मिलदी उन्नी बस एह्दे बद्ध केह् आखना में।
ये आप ब्रदर हैं सोनाली जी के, कभी आपके साथ इन्होंने कभी डिस्कस किया आपकी बहन ने, और आज ये सारी चीज़ हो गई?
नहीं, हमसे कोई डिस्कस नहीं है। हमेशा मम्मी से बात करती थी, हमेशा जब भी कहती मैं ठीक हूँ, ठीक हूँ, मैं खुश हूँ। हमेशा मम्मी को कहना मैं ठीक हूँ। वो हमें टेंशन नहीं लेना चाहती थी, क्योंकि हम अपने पा, पापा की डेथ हो गई थी पहले, तो हमने अपने शादी कराई, अपने बलबूते पे शादी कराई उसे। हमने सोचा कि ठीक ठाक रिश्ता मिल गया है, मगर ये बड़ा तंग करता था उसे, बड़ा तंग करता था। रात को शराब पी के गाला गाली निकालता था, हमें गाली निकालता, हमारे बच्चों को गाली निकालता था। और मम्मी को क्या कहता था, आ गया तेरी माँ उल्लू पट्टी का फ़ोन आ गया, ऐसे बोलता था। जब फ़ोन आना, उल्लू पट्टी का फ़ोन आया।
जितने दिन अभी हॉस्पिटल में रहे हैं तो कोई उन्होंने ऐसी बात, कोई आपकी बहन ने कुछ इशारे में ही कुछ बताया कि ये सारा कुछ क्या हुआ, कोई आपके साथ कुछ?
इशारे में उसने यही बताया कि जो कुछ हुआ उसकी पति की वजह से और उसकी सास की वजह से हुआ।
अच्छा,
लड़ाई करदी।
हाँ जी, लड़ाई करती थी बड़ी। सास उसको खाना नहीं बनाने देती थी, मतलब कि अगर खाना बनाना भी है तो उस अगर उसने बना दिया तो सास ने कहना कि वो बाहर फेंक दे, मैं अपने खुद बनाऊंगी। हाँ जी,
काफ़ी टॉर्चर ये 9 साल में होता रहा।
हाँ जी, मगर हमें बताती नहीं थी कुछ भी वो। जब हमें पता चला तो काफ़ी देर हो गई थी।
तो जिस दिन ये वारदात हुई जब आग की, तो उस दिन आपको क्या इनके हस्बैंड ने फ़ोन किया?
नहीं, मुझे कोई फ़ोन नहीं किया। हमसे, हाँ, हमें बुलाता नहीं है वो, हमें गाली निकालता है।
अच्छा।
और वो उस दिन अचानक मम्मी ने सुबह दस बजे फ़ोन करना शुरू किया उसको कि फ़ोन डे, डेली दिन में एक बारी बात करनी होती थी, तो मगर उसने तो फ़ोन नहीं उठाया उस दिन कि फ़ोन उसके पास ही होता था। रा-, कोई शाम को चार साढ़े चार के बजे फ़ोन आया कि सोनाली जल गई है।
अच्छा,
बस ये से बात हुई। मुझे मैं, मैं अपनी दुकान पे था, वहाँ से मुझे फ़ोन आया तो मैं वहीं से वहाँ निकल गया। ये मेडिकल कॉलेज ड्यूटी थी इसकी, ये वहीं पे था।
आप हॉस्पिटल में साथ ही में रहे, क्या पूरी बात है, आप बताएंगे कुछ? जो सोनाली ने कभी कोई ऐसी बात बताई हो कि ये सब कुछ जो हुआ मतलब इन लॉज की वजह से हुआ?
जी, उसने इशारों इशारों में हर एक बात बताई। उसी के बलबूते पे हमने सोचा, हाँ भाई, ये बताना चाह रही है। एक दिन जब उसको ज़्यादा यानी कि लगने लगा कि कंफर्टेबल अनकंफर्टेबल फील कर रही थी, उसने मुझे इस तरीके से पकड़ा, तो मेरी बात सुनो, लेकिन हम सारी बातें नहीं समझ सकते थे। हमने उस वक्त अप्रोच किया कि इसकी कंडीशन ख़राब है, चलो एक काम करते हैं, अगर जान के इसके इशारों की वजह से ही कोई मिल जाता है सिस्टम, क्योंकि हमारे तो किसी ने बयान सुनने नहीं है, हमने अगर कोई समझ भी लिए तो हमें वो तो मानने होंगे ही नहीं। लेकिन हमने बड़ी अप्रोच की, हम यही रहे। हमें कई बंदों ने कहा आपने पर्चा लगाया, आपने ये जाना चाहिए। हमने बोला सबसे पहले हमें अपना पेशेंट की केयर करनी है ताकि ये ठीक हो जाए। आगे उसने खुद अपने मुंह से बोला था अब मैंने उधर नहीं जाना है। हमने पूरा सपोर्ट किया उसको। मैंने बोला अगर यही बात तू पहले कह दी होती तो आज ये नौबत नहीं आती। लेकिन हमने अब उसको यही यानी कि पॉजिटिव अप्रोच उसके सामने रखी ताकि वो अपने आप में रिकवर हो सके। हमने बोला हम सारे तेरे साथ हैं, अब अब तू घबराने की कोई बात नहीं है, तू खाली अपनी सेहत पे ध्यान दे, रेस्ट कर ताकि जल्दी से जल्दी ठीक हो पाए और गुनाहगारों को सजा दे पाए। लेकिन सर सबसे बड़ी बात मुझे इस चीज़ की आज समझ में आई, हम गलत थे। गलत किस लिए थे? हम यही सोच रहे थे कि केस दायर हुआ था, सारे बोल रहे थे। उस दिन भी जब सबसे पहले वो इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जो ऑफिसर उस वक्त आया, लड़के का जब बयान लिया उन्होंने तो मेरे सामने ही था, तो लड़के ने सीधा सीधा बोला मैं जी दुकान में था ही नहीं, मैं जिस रिक्शा में सामान लेने जा रहा था मुझे जैसे ही फ़ोन आया मैं उसी रिक्शा में वापस आ गया, मेरे पास वो गवाही भी है। अगर हमने अभी तेरे पे इल्ज़ाम ही कुछ नहीं लगाया, तू पहले ही गवाहियाँ बताने लगा, उससे क्या शक नहीं पड़ता है हाँ भाई ये मिली जुली साजिश है। और दूसरा, हम इसी भरोसे रहे हाँ भाई पर्चा ऑलरेडी लगा हुआ है तो हमें क्या ज़रूरत है। वो खुद ब खुद इन्वेस्टिगेशन करने के लिए दूसरे दिन एक बंदा आया भी पुलिस वाला, तो उसकी मेरे साथ ही बात हुई। लेकिन उस वक्त ये जान के इशारे छोड़ो, समझना भी वो नहीं था, उसका मुंह इतना बड़ा सूजा हुआ था उस वक्त। तो जैसे ही जान के एक दिन रात को मैं भी बैठा था और उसका हस्बैंड भी एक साइड बैठा था, पूरी रात हम बैठे रहे क्योंकि हमें इन, उन पे शक था कि ऐसा ना हो कि ये कोई पाइप ही निकाल लें या इनको मारने की कोशिश करें, लेकिन हम अपने मुंह से नहीं बोल सकते थे। पूरी रात बैठे रहे। उस दौरान जब भी उसने कभी पानी पीने के लिए बोला तो उसने ऐसे जीभ के साथ इशारा करती थी। जब उसके हस्बैंड ने पूछा कि हाँ भाई पानी पीना है सोनाली तूने, वो मना कर देती थी। उसी टाइम पे मैं उसको दिलासा देने के, क्योंकि उस वक्त उसकी आंखें तो बंद थी, उसको थोड़े पता था कौन कौन बैठा है। मैं उसी वक्त जब भी उनकी फैमिली का कोई बंदा बोलता था, उसी वक्त मैं बोल पड़ता था। जब हमारा जो भी बंदा उधर अटेंडेंट होता था, मैंने यही बात बोली थी, कल को इसको ये ना लगे कि मेरे साथ हमारी फैमिली का कोई बंदा नहीं है। तो जैसे उसी वक्त मैंने उसको बोलना, प्रिया पानी पीना है? तो उसने बोला हाँ। तो फिर मैंने पानी पिलाना, पानी कितना, दो बूंदें ही पिलानी होती थी। फिर सुबह जैसे ही सुबह हुई तो उसका जेठ भी आया था, ननद भी आई थी। तो उसने मेरा हाथ पकड़ा, मुझे इशारों से बोलती है इसको बाहर निकालो, क्योंकि पूरी रात उस साइड वो बैठा था। मैंने बोला किसको निकालना है? बोलती है इसको, क्योंकि आंखें तो बंद थी उसकी।
अपने पति के लिए?
हाँ, पति के लिए। उसको तो यही था इधर वो ही बैठा है, जान के उस वक्त भी वो टेंशन में थी कि इधर बैठा है, बोल नहीं पा रही थी। तो आखिर पता नहीं किस तरीके से उन्हें पेशेंस डाउन करके, क्योंकि जब मैंने उसके अंदर पॉजिटिविटी भरी, हाँ भाई हम सारे तेरे साथ हैं, सारे रिश्तेदार आ रहे हैं, कोई चक्कर नहीं है घबराने की, अब तुझे उधर भेजना ही नहीं है। तो उसके बाद शायद उसके उसमें कुछ वो बोलने की इच्छा हुई, तो उसने मुझे उसी वक्त बोला इसको बाहर भेजो। मैंने जेठ, नहीं तो जेठ को पूछ लेना, जेठ भी साथ में बैठा था, मैं ननद भी बैठी थी। मैंने बोला इधर तो वो बैठी है तेरी ननद सीमी दीदी, बोल बोलती है उसको नहीं भेजना है। मैंने बोला मैं जाऊं बाहर? बोलती है नहीं आप भी नहीं। फिर मैंने बोला जेठ बैठा है उसको भेजना है? बोलती है नहीं। फिर मैंने बोला और किसको भेजना है? तो उसने अपने मुंह से बोला राजू, राजू ऐसे। तो हाँ, ऐसे राजेश गुप्ता नाम है, ऐसे राजू बोलते थे।
पति का नाम है।
मैंने बोला किसको, राजू को भेजना है? बोलती हाँ। तो उसने इशारों से ऐसे किया उसको हथकड़ी लगवाओ, बाकी कुछ नहीं।
हथकड़ी
मैंने उसी वक्त उसके ब्रदर को बोला भाई अब गलती से भी इसको हमारे सामने नहीं लाना, क्योंकि अगर लड़की ने खुद बोल दिया है, अब ऐसा ना हो हमारे जो इमोशन हमने कंट्रोल करके रखे थे उन पे पानी फिर जाए और हम कुछ कर बैठे, इसको बाहर निकाल दो। फिर उसका जो जेठ है वो दूसरे दिन जान के उसको जान के मेंटली वो हिरास करने के लिए वो लेके आया, बोलता है जी पता नहीं हमारे घर में कोई देवी है, कोई हत्या, पता नहीं क्या, मुझे नहीं पता क्या है, उसका पानी है। मैंने सोचा चलो अपने देवी देवते हैं, हो सकता है इससे ही आराम लगे। जिस दिन उसने वो पानी पिया, उसके बाद वो उस दिन उस रात को बड़ी ज़्यादा यानी कि तड़फी। फिर आ जाके मुझे सोच आई, मैंने बोला हो सकता है उसमें कुछ गड़बड़ हो।
पानी में भी कुछ मिला है।
हाँ, तो दूसरे दिन जैसे ही उसके बाद मैंने बाबे वाली माता का चरणामृत रखा था साथ में, जैसे ही वो अनकॉन्शियस हुई, मैंने बाबे वाली माता का चरणामृत दिया। मैंने बोला मन में बोल बाबे वाली माता की जय। तो उसके बाद यानी कि थोड़ी कंफर्ट में आई। फिर मैंने बोला इसको कोई पानी नहीं पिलाने देना है, कोई कुछ नहीं पिलाने देना है। मैंने उसके ननद का जो हस्बैंड है, मैंने उसको बोला आपसे मेरी हाथ जोड़ के विनती है, इनको मत बिठाया करो। वो बोलते हैं देखो जी सोनाली ने तो खाली उसको बोला, उसको हमने बाहर भेज दिया, तो उनका क्या चक्कर है। मैंने बोला अगर हमारा पेशेंट, सबसे पहली प्रेफरेंस है हमारा पेशेंट ठीक होना चाहिए, मेंटली भी और फिजिकली भी। मेंटली आप होने नहीं देते, हर वक्त जब उसके सर पे मंडराते रहते हो तो उसको यही प्रेशर रहता है मैं बयान कैसे दूंगी। तो हम ये चाहते हैं जो कसूरवार है उसको गुनाह, गुनाह की सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन ये जो गुनाह किया है ना उन्होंने, ये बर्दाश्त के बाहर है। और मुझे इस चीज़ पे अफसोस आ रहा है कि परसों जब वो अनकॉन्शियस थी, मैं उसके लिए दुआएं कर रहा था, हे माता रानी इसको बचा लो। लेकिन जब कल हमें डॉक्टर से क्लियर पता चला कि अब जा तो इसके हाथ पांव काटने पड़ेंगे, फिर मैंने खुद माता रानी से वो किया कि अब इसको उठा लो, इससे ज़्यादा बर्दाश्त नहीं होता। तो उस वक्त डॉक्टर ने खुद फ़ोन करके, फिर लास्ट में डॉक्टर ने खुद फ़ोन किया एसएचओ को, भाई पेशेंट की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, ऐसा ना हो आप इसकी स्टेटमेंट रह जाए। फिर रात को 9 बजे स्टेटमेंट लेने के लिए वो आए। लेकिन अगर एमएलसी का डकासा दिया जाता है, किस लिए है वो डिकासा? हम तो यही प्रशासन से यही उम्मीद करते हैं कि ऐसी फैमिली को, पूरी फैमिली को, ज़रूरी नहीं है जिसने कसूर नहीं भी किया है, लेकिन पता तो उनको भी था ना। घर के बड़े होते हैं, उनका काम नहीं होता छोटों को समझाना। जब उसकी ननद ननोइया, अगर जब पहली बार जो हम जब लाए थे, एक बार रात को ढाई बजे फ़ोन किया था उसने, लड़की ने, तो उसके भाई गए थे, उधर से लाए थे। फिर बड़ी मिन्नतें की थी, उसका जो ननद का हस्बैंड है वो आया था दीदी के पास, उसने बोला था मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पे भेज दो, उसकी गलती की वजह से मैं माफ़ी मांगता हूँ। तो यानी कि फिर चलो, लड़की हमेशा यही सोचती रही कि मैं, मेरा फादर है नहीं तो अपने भाइयों पे मैं बोझ नहीं बनना चाहती, लेकिन इतना भी बोझ नहीं था, पढ़ी लिखी थी वो।
हर वक्त वो यही सोचती रही, हाँ भाई मेरे मायके वालों को कोई गलत ना बोले, हाँ भाई लड़की घर में बिठाई है या उस वजह से। लेकिन बड़ा सहा उसने, यानी कि पहले तो सहा ही सहा, ये पेट्रोल वाला। मैं तो सोचता हूँ कि उसने गलती की, उसने अपनी जगह इन दोनों पे पेट्रोल फेंक के आग लगानी चाहिए थी, फिर बाद में उसको हम भुगत लेते।
इनकी दुकान और एड्रेस क्या है जो आपके, जहाँ पर आपने सिस्टर की शादी की?
ये सेक्टर नंबर सेक्टर नंबर पाँच। नियर डी आनंदपुर आश्रम।
ये सेक्टर नंबर पाँच आनंदपुर आश्रम Nanak Nagar की वारदात है। मैं तो कहूँगा ऐसे लोगों को सोशली बायकॉट करना चाहिए। इनकी दुकानें हैं दो बाहर, और ऐसे लोगों को सोशली बायकॉट करना चाहिए जो किसी की बेटी को घर में जला देते हैं। और मैं पुलिस से भी कहूँगा कि इनको इंसाफ मिलना चाहिए और ऐसे लोगों को, ऐसे दरिंदों को बाहर नहीं आने देना चाहिए और इनके ऊपर भी ऐसी कड़ी से कड़ी सज़ा होनी चाहिए जो कि जिस तरह से इन्होंने सोनाली, जिनकी 9 साल हुए थे शादी हुए, उनको घर के अंदर जला दिया। ये पूरा परिवार है, ये इंसाफ मांग रहा है। धन्यवाद, राम राम।